अरे यह लड़की की गलती है या लड़की की गलती है मतलब समझ में नहीं आ रहा लड़की ने एक order book किया और लेट पहुचा तो अविसी बात है delivery boy वाले की गलती है क्योंकि लड़की ने तो अपना order book किया और वो लेट पहुचा और लड़की को उसने मार दिया और लड़क क्योंकि यह cash on delivery order था और लड़की भई नहीं देना चाहती लड़का उसको लेने लगते order को और उसके बाद लड़की की ही जो हाथ में अंगूठी थी वो उसके नाक पे लगती और लड़की की खून आ जाता है तो इसे साब से लड़की की गलती है क्योंकि वो यहां पे जब है कि डहीं तेम टोड़की की आप यहां टाहां वे इंग जो अढ़ेता हुएजंस, आपके कघाता हैुगू सबस्टशन कर दोरी करूग में कर दो aqueles AIP एंग-टेन्स. ल identifies जुर्सके गोजांकेती Util voice, सफ्टी थे यह नहीं यह उग पidade, अज़ हैं मेंазब यह दो टोरी बाली किसे परकाइट जरो अगेती है। and just you know he hit me with his hand meanwhile he already ran and he was in the lift and I tried to get hold of him I ran behind him just you know making noise to let people know what has happened with me to make them aware that this is the situation I tried opening the lift and it was getting close he tried to close I tried to open and then he saw that no I will not let him run away like this he pushed me again he hit me here which was very bad and I you know I was taken taken the item from the door though it was nearby the door only so when from the hand I got a two-step I went friend then she started taking the slippers slippers and beaten me and slippers and toward shoes also and then I little bit madam don't do like this madam this is not the way to behave with us I told then for my safety I know I have heated her hand her hand had touched into her nose in her hand in her right hand she was wearing a ring that ring had hit her nose so we have to understand this thing we have to understand about it close to the end what is the problem because we don't hear both of us and people are confused here tell us what is the problem here tell us what is the problem I want to tell you to tell us what is the biggest problem is that this is not such a wish that there is that there is no one who has been a big deal of trouble but what is the problem is that this is that this is good today you will be able to understand that you will be able to understand that you will आपको कभी ये नहीं दिखाना चाहेंगे देखो, एक चीज पूरी स्टोरी बता तो आपको क्या हुआ लड़की ने एक order book किया order था भई समान, वो खाने का वो आता है traffic होने की वज़े से late हो जाता है लड़का वो जो पहुसता है, जो delivery boy है वो order देता है, लड़की कहती है, आप इतना late कैसे आए वो माफी मांगता है, वो शमा चाहता है कि traffic था इस वज़े से, लड़की कहती है नहीं, नहीं, यह जो आपने इतना late किया है, मेरे को free में चाहिए मैं आपको एक रुपया नहीं दूँगा और मैं बात करूँगी और फिर वो कहता है, आप शिकायत मत करें आपको रुपया देने पड़ेंगे, क्योंकि यह cash on delivery order है यह prepared नहीं है, तो इसके ओपर वो लड़की रोश करती है, और बोलती है कि भाई, रुको, वो customer के chat support पर बात कर रही होती है, जोमेटो के, अब अब आपने कभी खरीदा हो, जोमेटो, स्वीगी, और उबरीट्स जो था, जो आज बंद हो चुका है, जोमेटो में लिप्त हो चुका है, तो अगर आपने कभी इन से शॉपिंग की है, तो आप इस चीज को समझ पाओगे अच्छे से, कि जब आप चैट सपोर्ट पर चैट करते हो, तो टाइम लगता है, ठीक है, तो डिलिवरी बॉइ ने कहा कि मैं नहीं रुख सकता, आपको जो बात करने हैं, आप करिये, और मेर को मेरा वो समान दे दीजिए, और मैं जा रहा हूँ, तो वो जो लड़की ने वहाँ पर रखा था, जो एक कबर थी नीचे, वहाँ से वो समान लेता है, वो निकलने लगता है, उसके गेट के वहाँ से, तो लड़की आती है, तो अब वो जब जा रहा होता है, वो जब समान लेता है, तो इस बीच में क्या होता है, कि लड़की ने जो अंगूठी पहने थी, अब लड़की धक्का मुक्की करती है, कि कैसे ये समान ले सकता है, आखिर ये तो एक गरीब डिलीवरी वोई है, जो जिसकी ड्यूटी और मैं कस्टमर हूँ, तो कस्टमर के उपर ये कैसे भाईया चड़के समान ले जा सकता है, क्योंकि मैं कस्टमर हूँ और ये मेरा नौकर है, तो इसको रुखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने रुखने को काई, ये कैसे भाईया, अपनी मर्जी से नहीं रुखना, चाहे से आदे घंटे लगे या एक घंटे लगे, इसका रुखना बनता है, मैं इसको एक रुपए नहीं दूँगी, वो कहता है, मुझे रुपए मत दो, लेकिन मैं समान लेके जा रहा हूँ, फिर आप कंप्लेंट कर देना, तो इस बीच में क्या होता है, वो लड़की का ही हाथ, जब वो जबरदस्ती करने लगती है, हाथ लगता है नाग पे और खून आ जाता है, अब इसके बाद लड़की शोर शाराबा करने लगती है, delivery boy डर जाता है वो लिफ्ट से जाने लगता है लड़की और जोर जोर से शोर शराबा करती है एक ये बहुती common चीज है कि आप शोर शराबा करोगे भीड आएगी भीड आएगी पूछे कि क्या मामला है अब यहाँ पे गरीब जो delivery boy है लड़की चीख रही है कि भीड इसने मेरे को मारा तो फीर उसको पीटेगी ये सोच के delivery boy डर जाता है और फिर वो वहाँ से निकल जाता है लड़की वड़ावट से आती है 20,000 इसके followers हैं तो ये बड़ा वीडियो बना के अपनी नाक कर डालती है कि मेरे साथ ऐसा हुआ रोते वे और public बहुत emotional होके उस व्यक्ति के खिलाफ Zomato को tag करती है कि action लिया जैसे घटिया व्यक्ति के खिलाफ कि ये ऐसा भहिया है जिसने एक लड़की को मारा ठीक है सब को गुस्त आएगा इसमें कोई गलती नहीं थी आपने भी कभी जीवन में समान खरीदा होगा आपने भी खाना बुक्की होगा मैंने किया है कोई भी delivery boy है सबसे पहले आके आपसे लड़ने के लिए नहीं आता है वो आपको जानता ही नहीं है वो आपसे personal नहीं होता है तो वो simply आएगा अगर उसकी गलती भी है वो सबसे पहले माफी मांगेगा लेकिन जैसे कि ना वो आपको जानता है तो आप भी उसको नहीं जानते हो इस चीज को समझना पड़ेगा जैसे वो आपके साथ personal नहीं हो रहा है आप भी उसके साथ personal नहीं हो सकते ये भाईया जो इज़त का आदान प्रदान है सिर्फ delivery boy ही आपको नहीं देगा हम ये सोच बैठते कि delivery boy हमें इज़त करेगा नहीं हमें भी उनके प्रती इज़त रखनी पड़ेगी तो आप जब भाईय उनके सर पे चड़ने की कोशिश करते हो और आप ये सोचते हो ये तो भाईय गरीब है छोटा है तो यहाँ पर दिक्कत होती है अब मैं आपको बता दू भाईय जो delivery boy है इनकी जो rating है 4.6 rating है मतलब 4.6 rating का मतलब आप समझ रहो 5 में से और 5000 लोगों ने से rate किया है यानि की इसका जो चलन है वो अच्छा रहा है ये delivery boy customers को अच्छे zigreed करता है जिस कारण से लोगों ने इसको अच्छी ratings दी है तो यहाँ पर ये जो एक case आना इससे आप समझ सकते हो कि इस व्यक्ति का ये record नहीं रहा कि ये लोगों के साथ हिंसा करता है यानि की यहाँ पर ये हिंसा नहीं की गई यहाँ पर इसको उकसाया गया और जब ये निकलने लगा वहाँ से इसने सोचा मैं भाईया इस चंगुल से निकल सकूँ तो लड़की ही उसके उपर हावी होने की कोशिश करती है जिसके कारण चोट लग जाती है ठीक है आपको समझ भाई है तो यहाँ पर पहली चीज आप सोचो की मेरे को तो फ्री का मुफ्त का खाना खाना है आप पता ये चीज हटा दो बहुत से लोग सोचते की भाईया शिकायत करके आपको फ्री का खाना पड़ जाएगा बट आप उस delivery boy जो की एक वो लड़का है उसकी रोजी रोटी के उपर मतलब उसके उपर वो पूरा का पूरा लगता है आपने 200 रुपे का 300 रुपे का 100 रुपे का जितने का भी खाया वो सारा का सारा किस के उपर जाता है उस delivery boy की तंखा से कड़ जाता है आप सोचते हो भई मैंने तो मार लिया जोमेटो को क्या जा रहा है करोडों की कमपनी है उसका क्या बिगडा सौरी उस डिलीवरी बोई का बिगडा आप कितने बुरे करम फल में फस गए और ये लड़की इसी नियत में थी ये पहली बार नहीं करी है कि कमपनीयों को ये अप आपने वाला इनका गुलाम है क्योंकि भईया मैंने ओर्डर बुक किया मैं कस्टमर अब यहां पर आपको समझना पड़ेगा क्या चीज होती है बहुत से लोग कह रहें तो डिलीवरी बहुत क्यों नहीं सकता था मैं आपको एक चीज समझाता हूं क्या है अगर आप कस्ट क्याओ क करता था तो नौर्मली कस्टमर के रिए कहता था आप डिलीवरी बवले को जाने दो मतलब उनको सबसे निकलने को कह देते हैं कहते हैं उनका कुछ नहीं आप उनके धीजिए आप हमें शिकायद कीजिए ठीक है Delivery Boy से लड़के मिलेगा भी कि आप उनको शिकायद कीजिए तो वो शिकायद करते हैं वो refund कर देते हैं अगर refund होना है या फिर जो भी कुछ Zomato Credit दे देते हैं वो अपने सहुलियत के हिसाब से दे देते हैं जिस हिसाब साब को दिक्कत आती है तो यह पूरा एक केस है अब मेरे साथ भी एक बार हुआ था कि Delivery Boy आया और मैंने का था Without Lesson Piaj मुझे Order चाहिए क्योंकि Lesson Piaj नहीं लेता तो उस होटल ने accept भी कर लिया था मेरी बात हुई थी और मेरी Delivery Boy को मैंने फोन किया था निकलने से पहले कि देख लेना यह Without Lesson Piaj उसने का ठीक है जब वो आता है और जब order मैं वहाँ पे देखता हूँ उसके सामने ही तो वो Lesson Piaj के साथ था मैंने का Lesson Piaj के साथ कैसे आगिया उसने का मुझे नहीं पता उन्होंने मुझे यहीं दिया तो मैंने का vy मैं Customer Care पे बात करूँगा आपरुको तो मैं Customer Care पे बात करता इतनी देर में वो गाड़ी निकाल के ले जाने के मूर मोता बूलता मैंनी रुक रा मैंनी रुक रा जो करनाए करो मेरे को इस टाइम गुस्सा आया, बहुत गुस्सा आया मेरा मन के इसको पकड़ के मारू ओवेसी बात है क्योंकि भाई यहाँ पे भुगता मैं हूँ जैसे कि वो लड़की ने यह सोचा भाई ओडर मैंने किया, मेरे को टाइम बता के जो टाइम था उससे लेट आया तो बुगती मैं हूँ और डिलीवरी बॉय आके बस माफी मांग रहा और मुझसे रुपे मांग रहा है ऐसा कैसे हो सकता है, तो मुझे भी गुस्सा है कि यह क्या बात है, जब मैंने यह मंगाया है उसके साथ बत्तमीजी करता, तो मैं गलत होता है बिल्कुल, उसी तरीके से लड़की ने भाई यहाँ पर साहियम नहीं उसकिया साहियम यह था कि वो शिकायत करती उसको जाने के बाद भी और नहीं लेती, तो देखो दिक्कत क्या है आपको बता रहो अगर लड़की ओडर नहीं लेती तो क्या होता बवाल ही नहीं होता न एक common sense वाली बात है आपने खाना मंगा है, वो टाइम पे नहीं है और अगर आप order ही ने ले रहे paid on delivery होता तो बाद भी होती cash on delivery है, आप cash नहीं दोगे लेकिन order भी यह ले जाएगा तो बवाल किस बात का करोगे बवाल तो इस बात का होगा आप order नहीं देना चाओगे सामने वाला खीचने लगेगा तो फिर आप तमाशा करोगे यह इस लड़की ने किया यह बहुत common sense वाली चीज है और अगर आप अभी भी इस चीज को नहीं समझ पा रहे हो और अभी भी आप बोल रहों मैं लड़के का साथ दे रहों लड़की का साथ दे रहों दोनों की गलती है कैसे? लड़की ने सबसे पहले यह जो तमाशा करना चाहा है यह से आवशकता नहीं थी उसे customer care को शिकायत करनी थी वो customer care को कर सकती थी लड़का अगर यह कह रहा है कि भाई आपको नहीं अगर चाहिए लेट हो गया मैं शमा चाहता हूँ मैं order वापस लिके जा रहो अगर आप पैसा नहीं देना चाहते लड़की बोलती ठीक है लेकिन लड़की बोल रहे है मेरे को order free में चाहिए मैं आपको पैसा भी नहीं दूँगी तो यहाँ पर वो लड़के को ठीक नहीं लगा वो ले जाने लगा तो लड़की ने तमाशा गया अब यहाँ पर लड़के की क्या गलती है कि वहाँ पर उसको शान्त हो जाना चाहिए था बहुत सिंपली जब उसको लगा कि भाईया यह लड़की नहीं देगी वो निकाल के वीडियो बना लेता आज के टाइम पर हम यह सब चीज़े देखते हैं वीडियो बन जाता है आप जब देखो आज फस गया ना होई डिलीवरी उसको सिंपली यहाँ पर यह चीज़ करने की बजाए सिंपली वीडियो बना लेता कि मेरे साथ यह बत्तमीजी कर रही है रुपए नहीं देरी और फिर वह बोल देता ठीक है आपको नहीं देना आप रखिये यह समझने वाली बात है इससे कि एक जो होता है ना एक कंपनी का बहिया करमचारी और एक कस्टमर दोनों को यहाँ पर शिक्षा लेने की आवशकता है इस वीडियो से बहिया यह मसाला मजाक नहीं एक शिक्षा मिल रही है कि कस्टमर को कैसे ठीट करना चाहिए एम पड़ेगा कि आपको कस्टमर का आधर करना है अगर वो यहाँ पे चीज कर रहा है आप वीडियो बना लो आप उसके साथ हिंसा नहीं कर सकते यहाँ पे अगर आप जबरदस्ती खीचने की कोशिश करोगे आप गलत हो तो यहाँ पे दोनों के बीच में मिस में मकसद रहा लड़की को पॉपिलरेटी चाहिए थी तो यहाँ पे मैंने गा न एक को बदनाम करने की कोशिश की गई यह ऐसा विशे नहीं था तो यहाँ पे इसलिए अगर मेरे स्टेंड की बात आए तो मैं डिलीवरी बॉई के साथ स्टेंड रखूँगा अगर की पॉपिलरेटी के पीछे थी गलत मनशा से चल रही थी और इस कारणवश उसको चोट लगी उसी के कर्म का फल उसे मिला और उसके बाद उसने विक्टिम काड़ खेला यहाँ पे आके वुमेन काड़ खेला जो बहुत ही शर्मनाक है यह चीज भाईया बिलकुल भी एक्स ऐसे लोग हैं मैं तो इनका नाम भी नहीं लेना चाहता ऐसे लोग हैं जो भाईया पूरा देश का नाम खराब कर रहे हैं तो बाकी मेरे स्टेंड आप समझ चुक्यों I hope कि आप को clarity हुई होगी क्या पूरा विश्य है क्यों यह तूल पकड़ने का विश्य भी नहीं है क्य जिससे वह भी इस चीज को समझ पाए अवेयर होए क्या पूरा विश्य है आप मेरे को Facebook, Twitter, Instagram पर follow कर सकते हो वहाँ पर मुझसे जोड़ सकते हो मेरा यूजर नेम है वह आपको नीचे साइड में देख जाएगा जैहिंद